Praise the Lord. जय मसीह की। परमेश्वर के नाम की महिमा हो। और आज इस संध्या के समय में ये सुंदर सौभाग्य जो परमेश्वर ने दिया, उस परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। और ये दिन जो परमेश्वर ने बनाया है, उस परमेश्वर के वचन के लिए हम धन्यवाद करते हैं, क्योंकि हमारा परमेश्वर महान है। और एक और नया दिन हमारे जीवन में जो परमेश्वर ने जोड़ा है, और आज के दिन फिर हम मिलकर परमेश्वर के sandesh को सुनेंगे, प्रभु के वचन को सुनेंगे। सो जितने भी लोग इस समय परमेश्वर का वचन सुनने के लिए हमारे साथ जुड़ते हैं, सभी का हार्दिक अभिनंदन है, सभी का स्वागत है। साथ साथ इस समय जितने भी लोग हमारे साथ फेसबुक से जुड़ रहे हैं, जितने भी लोग अलग-अलग जगह से परमेश्वर का वचन सुनने के लिए हमारे साथ जुड़ते हैं, सभी का हार्दिक अभिनंदन करते हैं, सभी का स्वागत करते हैं। जय मसीह की। जितने भी लोग अभी हमारे साथ लगातार बन रहे हैं, सभी का मोस्ट मोस्ट welcome है। आप संसार के किसी भी कोने से जुड़ रहे हैं, आपका हार्दिक अभिनंदन है। और आज इस संध्या के समय में जब हम परमेश्वर का वचन सुनने के लिए इकट्ठे जुड़ते हैं, आज परमेश्वर की आत्मा हमसे बात करने वाली है। आज़ादी के पेश के लिए प्रभु का धन्यवाद करते हैं। ये सुंदर समय जो उन्होंने दिया है ताकि परमेश्वर के वचन को हम घोषणा करने पाए। त्योहार का सीजन है, सारे लोग अपने अपने घरों में बिजी हैं, है ना। बहुत सारे लोग अपने अपने, कोई ओणम मना रहा है तो कोई गणेश चतुर्थी मना रहा है, तो कोई त्योहार में डूबा हुआ है। लेकिन एक ऐसा झुंड जो परमेश्वर के राज्य को खोजता है, उस परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए आज जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, आइए सभी का स्वागत करते हैं। और आइए एक छोटी सी प्रार्थना को शुरुआत करते हैं कि प्रभु की आत्मा हमसे बात करे। आज जो परमेश्वर का वचन हमारे बीच में है, उसके द्वारा परमेश्वर के नाम की महिमा हो और हमें कुछ नया और कुछ अच्छा और कुछ अनुग्रह की बातों को सीखने का मौका मिले। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं, ये सुंदर समय देने के लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। प्रभु इस समय जहां जहां से आपके लोग अलग-अलग माध्यम से हमारे साथ जुड़ रहे हैं आज़ादी के पेज पर, प्रभु हम प्रार्थना करते हैं तेरा वचन हमें स्वतंत्र करने वाला है। यदि आज कोई बीमार है, निराशा में है, डिप्रेशन में है, तनाव में है, शारीरिक, आत्मिक, आर्थिक, मानसिक, परमेश्वर उसको तेरे हाथों में समर्पित करते हैं कि आज का वचन हम में से एक एक के लिए आशीष का कारण बने। आपका वचन हमारे लिए दो धारी तलवार के समान हमारे घर में, हमारे अंदर, हमारे बाहर, हमारे जिस जिस क्षेत्रों में परमेश्वर सुधार की जरूरत है, मन फिराने की जरूरत है, आशीष की जरूरत है, अनुग्रह की जरूरत है, प्रभु हम मिलकर पाएं और परमेश्वर आपके नाम की बड़ाई हो। हमसे बोल और बातचीत कर। धन्यवाद करते हैं, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, सुन और कबूल कर। आमीन, आमीन, आमीन। सो एक और बार जितने हमारे साथ लोग जुड़ रहे हैं सभी का हार्दिक अभिनंदन है। All the way from Delhi मैं Pastor Shikha Robert आज, आज आपके बीच में एक ऐसा अमेजिंग वचन लेकर आई हूँ। हर एक दिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, एक अलग से हटकर हम परमेश्वर का वचन देखेंगे, अलग से एक्साइटमेंट के साथ हम प्रभु का वचन सुनेंगे। बहुत सारी बातों को मैं आपको बताऊंगी, बहुत सारे अपने पर्सनल, you know, जो भी मेरा एक्सपीरियंस है सेवकाई में, जो भी मैंने सीखा है वो भी मैं आपसे शेयर करूंगी, ताकि हम सब ही परमेश्वर में बढ़ सकें और हम तमाम लोगों के लिए परमेश्वर का वचन आशीष का कारण बने। सो आज जो हम टॉपिक पे बात करने वाले हैं, जो हम यीशु मसीह का नाम लेते हैं, राइट, हम सभी को मालूम है हम यीशु मसीह का नाम लेते हैं। बहुत सारे घरों में भी लिखा होता है कि यीशु मसीह की जय, लेकिन हम ये नहीं जानते कि प्रभु यीशु है कौन और यीशु मसीह का नाम लेने का मतलब क्या है या यीशु का मतलब क्या है। हम बहुत सारे लोग यीशु यीशु पुकारते तो हैं लेकिन जानते ही नहीं। हमें लगता है जैसे बाकी है वैसा ही उसमें से भी एक नाम है। लोग कहते हैं कि सारे नाम एक ही नाम है और इसलिए उसको अलग-अलग जगह में, अलग-अलग देश में, अलग-अलग राज्य में, अलग-अलग प्रांतों में, अलग-अलग रीति से पुकारा जाता है। लेकिन आज मैं स्पेसिफिकली आपको बताने वाली हूं, जिस नाम को आप लेते हैं उस नाम को लेने से आपके जीवन में क्या आशीषें आती हैं। अब यीशु मसीह को हम हर एक व्यक्ति पुकारता है, हम प्रार्थनाएं करते हैं, हम प्रभु से गिड़गिड़ाते हैं, प्रभु का वचन सुनते हैं, सुनाते हैं, बाइबल पढ़ते हैं। क्या कभी आपने ये सोचा है कि प्रभु यीशु के नाम का मतलब क्या है? यदि आप सुन रहे हैं, यदि आप एक विश्वासी हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेरे सवालों का उत्तर आप देते रहिएगा कि यीशु मसीह का नाम क्या है, ठीक है। सो हम एक क्विज की तरह करेंगे, परमेश्वर के वचन को भी सुनेंगे, साथ-साथ सीखेंगे। कई बार हम परमेश्वर का वचन सुन लेते हैं लेकिन सीखते कुछ नहीं है और इसलिए जब संकट में पड़ जाते हैं ना, हम इधर उधर दूसरों की ओर ताकते हैं। लेकिन आज हम सीखेंगे यीशु मसीह के नाम को लेने से क्या सामर्थ मिलती है, क्या क्या आशीषें मिलती है प्रभु यीशु का नाम लेने से। और दूसरा हम सीखने वाले हैं प्रभु यीशु के नाम का मतलब क्या है। राइट, आपने ठीक सुना है। What is the name of the Lord, what is the meaning of the name of the Lord. You know, हम बहुत बार पुकारते हैं यीशु यीशु हमारी प्रार्थनाओं को सुनिए, यीशु हमारी प्रार्थनाओं का जवाब दीजिए। नहीं, किसी ने लिखा है गॉड is with us. जी नहीं, वो इमानुएल का नाम है, यीशु मसीह के नाम का मतलब ये नहीं है। तो आइए परमेश्वर के वचन से हम देखते हैं। अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट करते हैं, जब आप लोग दिखाते हैं कि हाँ आप लोग बने हैं। मैंने जैसे आपको पहले कहा था, अपनी बाइबल को पेन और कॉपी को लेकर बैठिएगा, ताकि लगातार जब हम परमेश्वर का वचन सुनते हैं आपको बहुत सारी चीजें ऐसी पता चलेगी जिसको आप दूसरों के साथ बांट सकते हैं। सो आइए हम मिलकर देखते हैं सबसे पहली बात कि यीशु मसीह के नाम का मतलब क्या है। किसी ने इस प्रकार से लिखा है गॉड इज विथ अस, वो इमैनुएल का नाम है। आइए हम देखते हैं यीशु मसीह के नाम का मतलब क्या है। मत्ती का सुसमाचार पहला अध्याय और उसकी 21वीं आयत, मैथ्यू चैप्टर 1 वर्स 21। ठीक है, आप लिख सकते हैं ताकि आपको आगे जाकर जब कोई पूछे कि प्रभु यीशु का नाम आप पुकारते हो, भाई कई लोग आपका नाम जानते हैं तो वो आपसे पूछते हैं अरे भाई आपके नाम का मतलब क्या है। जैसे मेरा नाम है shikha, लोग पूछते हैं भाई shikha का मतलब क्या होता है। मैं कहती हूँ चट्टान और चोटी का मतलब होता है shikha. आपके नाम का कोई अर्थ होगा। सो प्रभु यीशु के भी नाम का कोई अर्थ है। तो आज पहला हम देखने वाले हैं मत्ती का सुसमाचार पहला अध्याय और उसकी 21वीं आयत, जो मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगी। मत्ती का सुसमाचार पहली आयत और उसका 21वां वचन। वह पुत्र जनेगी और तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वह अपने लोगों का उनके पापों से उद्धार करेगा। हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह के नाम का इब्रानियों में मतलब है उद्धार करने वाला। हालेलुया। उद्धार करने वाला। इमैनुएल का मतलब होता है गॉड इज विथ अस, लेकिन यीशु मसीह का नाम है कि उद्धार देने वाला। हालेलुया। एक नाम जो सारे नामों से ऊंचा है, वो कौन सा नाम है? प्रभु यीशु का नाम है। जिस नाम को हम लेते हैं बीमार चंगे हो जाते हैं। जिस नाम को हम लेते हैं हमारे जीवन में उद्धार होता है। देखिए हम सब पापी हैं, हम सब पापी हैं। और आप पूछेंगे कि भाई हम तो इतना पुण्य करते हैं, हम पापी कैसे हुए? देखिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में बताना चाहती हूँ। जब एक बच्चा पैदा होता है, क्या माँ अपने बच्चे को सिखाती है कि झूठ कैसे बोलना है? नहीं सिखाती। लेकिन वो बच्चा अपने आप से सीख जाता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है, जैसे जैसे दोस्तों में, स्कूल में जाता है, बहन भाइयों के साथ रहता है, वो चीज़ों को छुपाना you know जान लेता है, कैसे चीज़ों को you know mummy papa से छुपाना है, कैसे अगर कुछ गलत हो रहा है तो किसी को बताना नहीं है। ये चीज़ें क्या माँ बाप उनको बताते हैं, सिखाते हैं? जैसे हम एक बच्चे को ए बी सी डी लिखना सिखाते हैं, क्या हम बच्चे को झूठ बोलना सिखाते हैं? क्या कोई भी ऐसे माँ बाप हैं जो अपने बच्चों को गलत बोलना सिखाते हैं? नहीं सिखाते। लेकिन बच्चे क्या है, सीख जाते हैं। हालेलुया। कई बच्चों को आपने देखा होगा कि बहुत सारी बातों में उनको चोरी करने की आदत बचपन से हो जाती है। क्या कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को चोरी करना सिखाता है?
या किसी से चिढ़ना सिखाता है? या किसी को मारना पीटना? आज आपके बच्चे गली मोहल्ले में बाहर निकलते दूसरों को पीट पाट के आ जाते हैं या पिट के आ जाते हैं। क्या बचपन में जब बच्चे छोटे थे क्या आपने उनको क्लास दी थी कि वो बच्चे लड़ना सीखे? बिल्कुल नहीं। ये सारी चीजें हमारे स्वभाव के साथ हमारे जीवन में आती हैं और इन तमाम बातों के कारण हम पाप में पड़ते हैं। आप ये मत सोचिएगा कि पापी इंसान वही है जो बलात्कारी है, ऐसा नहीं है। पापी इंसान वही है जिसने कुछ गलत काम किया है, ऐसी बात नहीं है। हम सब पापी हैं और हमारे पापों का उद्धार करने के लिए मात्र और मात्र एक ही नाम है, वो है प्रभु यीशु का नाम। यीशु नाम में वो सामर्थ्य है कि वो आपको छुटकारा दे सकता है। आज जो आप नाम लेते हैं, क्या आप जानते हैं कि उस नाम की सामर्थ क्या है, उस नाम की ताकत क्या है? ये वो नाम है जिसके कारण आप अपने पापों से मुक्ति पाते हैं, आप अपने जीवन में उद्धार को पाते हैं। हालेलुया, उस अनंत के जीवन को पाते हैं। आज जब हम बाइबल के वचन की बात कर रहे हैं ना, हम बहुत सारे बातों के साथ-साथ बाइबल के वचन को अपना you know foundation समझेंगे, क्योंकि बाइबल का वचन वचन कहता है, बाइबल बताती है जहां वचन नहीं होता लोग भटक जाते हैं। हम जो अपने मतलब के लिए बाइबल पढ़ते हैं या सिर्फ ज़रूरत के समय पढ़ते हैं या सिर्फ परेशानी में पढ़ते हैं ना, जब हम जीवन में स्ट्रगल करते हैं हम फंस जाते हैं। लेकिन आज मैं आपको वचन की गहराई से बताऊंगी। कोई आपसे पूछिएगा, कोई आपसे अगर पूछे कि यीशु मसीह का नाम क्या है, क्यों यीशु मसीह में ऐसा क्या है जो उद्धार कर सकता है, आप उनको बाइबल से बता सकते हैं। सो आइए एक और परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे, प्रेरितों के काम, प्रेरितों के काम चौथा अध्याय और उसका बारहवां वचन। ये वो तमाम शक है जो आपके मन में आता है। और आज प्रेरितों के काम और उसका चौथा अध्याय और बारहवां वचन, जिसको मैं आपके लिए पढ़ देती हूँ, जिससे आपको आशीष भी मिलेगी और आप कुछ समझेंगे भी। ठीक है, प्रेरितों के काम चौथा अध्याय और बारहवां वचन, यहाँ लिखा है, किसी दूसरे में, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ लिखा है किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं है, क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुष्य में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया जिसके द्वारा हम उद्धार पाते हैं। ये कौन बता रहा है? ये मेरे वचन नहीं है, ये Pastor Shikha Robert के वचन नहीं है, ये Azaadi International के वचन नहीं है, ये बाइबल के वचन है। बाइबल में कहाँ लिखा है ये कि यीशु मसीह ही उद्धार कर सकता है? जितने यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं ये उनके लिए है। प्रेरितों के काम और उसका चौथा अध्याय और उस चौथे अध्याय के बारह वचन में लिखा गया है। यदि कोई आपसे पूछे कि कहाँ लिखा गया है कि यीशु मसीह ही उद्धार दे सकता है, मैं आपको बताती हूँ, इसके वचन में लिखा है किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं है। बहुत सारे त्योहार हमारे देश में हो रहे हैं, कहीं मोदक बन रहा है तो कहीं लड्डू बन रही है, तो कहीं you know त्योहार का तीज त्योहार का you know मौसम है। अगस्त का महीना शुरू होता है तो हिंदुस्तान में त्योहार शुरू हो जाता है। अच्छी बात है, मनाइए, लेकिन जिंदा परमेश्वर को जानना उतना ही ज़रूरी है जितना आपको जीवन में सांस लेना है। अगर हम जी रहे हैं तो उस परमेश्वर के द्वारा है। उस परमेश्वर में वो सामर्थ्य है जो आपके पापों से आपको मुक्ति दे सकता है। और आज मैं आपको उन सात चीज़ों के बारे में बताती हूँ, जब प्रभु यीशु का नाम आप लेते हैं तो आपके जीवन में क्या चेंजेस आते हैं, क्या मिलता है, क्या सामर्थ्य मिलती है, यीशु के नाम में ऐसा क्या रखा है जो आपको बाकी नामों से अलग करता है। आज हमारा टॉपिक यही है कि यीशु मसीह के नाम का मतलब क्या है और यीशु मसीह का नाम लेने से आप क्या आशीषों को अपने जीवन में पाते हैं। सो पहली आशीष हमने ये पाई है कि यीशु मसीह के द्वारा हमारे पाप क्षमा हुए। कैसे हमारे पाप क्षमा होते हैं? जब हम विश्वास करते हैं। ऐसे ही नहीं क्षमा होते हैं, आपको भी अपनी तरफ से एफर्ट डालना पड़ता है। वो एफर्ट क्या है कि आप यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करें। जब आप विश्वास करते हैं तो प्रभु आपके जीवन में आपको आशीष देता है। आइए और वचन को गहराई से हम देखेंगे। प्रेरितों के काम, इसी में आज हमारे वचन को हम सीखेंगे, थोड़ा सा अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। बहुत सारे लोग जो इस समय अपने अपने घरों में बैठे हैं, स्क्रीन पर परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर रात को आपको फैमिली प्रेयर का टाइम नहीं मिलता तो साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक जो एक घंटे का समय है आप जरूर परमेश्वर के लिए निकालिएगा, ताकि आप परमेश्वर के वचन से आशीष को पाएं। देखिए, सही वचन को मिलना आपके जीवन में उतना ही जरूरी है जैसे एक पेड़ पौधे को बढ़ने के लिए सही खाद और सही पानी और सही फर्टिलाइजर की जरूरत पड़ती है ताकि वो पौधा अच्छे से ग्रो करे। आपको भी आपकी आत्मिक जीवन में अच्छे से ग्रो करने की जरूरत है। सो आइए एक और परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे, यही प्रेरितों के काम दूसरा अध्याय और उसका इक्कीसवां वचन, जहां लिखा है कौन उद्धार को पाएगा। यहां लिखा है जो कोई प्रभु का नाम लेगा वे उद्धार पाएगा। कौन उद्धार पाएगा? जो प्रभु का नाम लेगा वो व्यक्ति उद्धार पाएगा। हालेलुया।
आज आप अगर यीशु का नाम लेते हैं, नहीं मायने रखता है कि आप कितनी गंदगी में पड़े हैं, नहीं मायने में रखता, नहीं मायने रखता है कि आप किस चौल में बड़े हुए हैं, नहीं मायने रखता है कि आप किस झुग्गी में बड़े हुए हैं, लेकिन मायने रखता है आप जहां से भी बिलोंग करते हैं, जिस भी जगह के रहने वाले हैं, जिस भी परिस्थिति में रहने वाले हैं। हो सकता है आज आप बहुत ही कॉम्पैक्ट से घर में रहते होंगे, हो सकता है आप बहुत सारे जीवन की परिस्थितियों से गुजर रहे होंगे जहां कोई आपको नहीं समझ रहा होगा। लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहती हूं दोस्तों, जितने भी लोग परमेश्वर के नाम को पुकारते हैं, सबसे बड़ी बात मैं आपको बताती हूं कि यीशु मसीह पक्षपात नहीं करता। आप किसी भी जाति के हैं, आप किसी भी कास्ट से बिलोंग करते हैं, आप कैसे भी रहने वाले हैं, आप धनी हैं, आप निर्धन हैं, आप गरीब हैं, यीशु मसीह को फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपका जीवन यीशु के लिए बहुमूल्य है, क्योंकि यीशु मसीह ने कालवरी के क्रूस पर अपना लहू दिया है। हालेलुया। बाकी सबने लहू लिया है। यहां तक कि सुभाष चंद्र बोस ने जब देश में आज़ादी की बात थी, अभी 15 अगस्त आया था, हम बहुत you know पूरे देश में झंडा लहराए, बहुत कुछ किया, लेकिन हमारे देश में जितने भी लोगों ने देश को आज़ादी दिलाई है उसमें से एक व्यक्ति था जिसका नाम था सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, उन्होंने ये कहा, तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। यानी कि लोगों से कहा कि तुम अपने आप को तैयार रखो, बलिदान करो, तो मैं तुम्हारे साथ लड़ने के लिए तैयार हूं, मैं अकेला नहीं लड़ सकता। लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने ऐसा कभी नहीं कहा। यीशु मसीह ने कहा, तुमने अपने आप से बस अपने आप को विश्वास करना है और मैं तुम्हारे लिए ऑलरेडी कालवरी के क्रूस पर अपनी जान को तुम्हारे लिए दे चुका हूं ताकि तुम उद्धार पाओ। आज मैं यहाँ बैठकर प्रचार कर रही हूँ, आज आप अपने घर के बैठे you know किसी भी कोने में बैठकर आज आप परमेश्वर का वचन सुन रहे हैं। आपको परमेश्वर ने उद्धार दिया है और ये आपका अधिकार है कि परमेश्वर ने आपको उस विश्वास के द्वारा उद्धार को दिया है। हालेलुया। और परमेश्वर ने हमारे जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया है। बहुत सारे लोग सोचते हैं हमारे जीवन में कुछ नहीं होने वाला, राइट? बहुत सारे माता-पिता अपने बच्चों को जब देखते हैं कि वो अच्छे से ग्रो नहीं कर रहे हैं, उनके जीवन में कुछ बरकत नहीं है। कई फैमिलियों में हम देखते हैं लोग कहते हैं यार इसका कुछ नहीं हो सकता, इसका कुछ नहीं होगा। लेकिन हमारा परमेश्वर जानते हैं क्या कहता है? कहता है जिसी का कुछ भी नहीं हो सकता ना, परमेश्वर उस व्यक्ति को ही उठाता है इस्तेमाल करने के लिए। बाइबल में कितने भी लोगों को देख लीजिए, कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं था जो एकदम परफेक्टली ऑल राइट था जिसको परमेश्वर ने चुना। परमेश्वर ने ऐसे लोगों को चुना है जो किसी काम के नहीं है। हाँ, अगर आप भी किसी काम के नहीं है, आपको खुश होने की जरूरत है, क्योंकि परमेश्वर ने आपका चुनाव किया है।
एस्तेर को अगर आप देख लेंगे तो एस्तेर की अगर हम बात करें, बच्ची अनाथ थी, कोई नहीं था उसका सहारा, लेकिन परमेश्वर ने उसको पटरानी बनाया। रूत को अगर आप देखें तो रूत जो बहन थी वो विधवा थी, उसका अपना पति मर गया, ससुर मर गया, कोई ठिकाना नहीं था। जिस घर में आदमी लोग कमाने वाले नहीं होते वहां औरत को की कितनी बुरी गति होती है। उस जगह पर भी परमेश्वर ने उसको बोआज से मिलाया। अब्राहम जो मूर्ति बनाने वाला था, अब्राहम की संतान नहीं थी, नब्बे साल तक उसको संतान ही नहीं हुई, कुछ अता पता ही नहीं है, लेकिन परमेश्वर ने अब्राहम को इस्तेमाल किया। दाऊद को आप देखिए, दाऊद तो मेरे ख्याल से पढ़ा लिखा ही नहीं था। क्यों? क्योंकि वो तो जंगल में गाय भैंस चलाया करता था, वो तो सिर्फ एक चरवाहा था जो अपनी भेड़ बकरियों को चराया करता था, लेकिन फिर भी परमेश्वर की योजना उसके ऊपर थी और इसलिए परमेश्वर ने इज़राइल में कोई ऐसा राजा नहीं बना जैसा दाऊद को परमेश्वर ने बनाया। आज हम जो कमी से भरे हुए हैं, आज हमारे अंदर जो कमी है, आपको खुश होना चाहिए कि आपके अंदर कोई कमी नहीं है। आपको खुश होना चाहिए कि आज आपके अंदर कोई प्रॉब्लम है। अगर आपके अंदर प्रॉब्लम नहीं है ना, इसका मतलब कुछ गड़बड़ है। अगर आपके अंदर प्रॉब्लम है, इसका मतलब आप सही जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि परमेश्वर आपको ढूंढ कर आएंगे, आप जहां कहीं भी हैं। दुनिया आपका साथ छोड़ सकती है, आपको अकेला छोड़ सकती है, सोच सकती है कि आप किसी काम के नहीं हैं, आपके एम्प्लॉयर सोच सकते हैं आप किसी काम के नहीं हैं, आपके परिवार वाले दोस्त यार सोच सकते हैं आप किसी काम के नहीं हैं, क्योंकि आपने यीशु का नाम जाना है, क्योंकि आपने यीशु के नाम पर विश्वास किया है। मैं आज आपको बताना चाहती हूँ कि आपका उद्धार हो चुका है। आपको निराश होने की जरूरत नहीं है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपको किसने आपका साथ छोड़ दिया, कौन बॉयफ्रेंड छोड़ के चला गया, कौन गर्लफ्रेंड छोड़ के चला गया, फिक्र मत करिएगा कभी जिंदगी में। परमेश्वर ने हाथ नहीं छोड़ा ना, उससे बढ़कर कोई बात नहीं है। क्योंकि परमेश्वर जिस व्यक्ति के साथ रहता है ना, दुनिया छोड़ के चली जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन परमेश्वर साथ निभाता है। हालेलुया। सो पहली बात हम सीख रहे हैं प्रभु यीशु का नाम लेने से क्या होता है, वो ये होता है कि आपके जीवन में आपको प्रभु यीशु के नाम पर विश्वास करने से उद्धार मिलता है। हालेलुया। अब हम दूसरी बात को देखेंगे कि हमें यीशु मसीह का नाम लेने से क्या मिलता है। तो आइए हम एक और वचन को पढ़ते हैं इसी प्रेरितों के काम। आज हमारा मेन फोकस जो है ना वो ये प्रेरितों के काम ही है, ठीक है। तो प्रेरितों के काम से हाथ मत हटाइएगा, प्रेरितों के काम पर ही बने रहिएगा।
प्रेरितों के काम और उसका तीसरा अध्याय और उसका छठा वचन। प्रेरितों के काम तीसरा अध्याय और उसका छठा वचन, ये हमारा दूसरा पॉइंट है कि यीशु के नाम को लेने से हमारे जीवन में हमें क्या आशीष मिलती है। ठीक है, यीशु मसीह के नाम को लेने से हमें क्या आशीष मिलती है। प्रेरितों के काम तीसरा अध्याय और उसका छठा वचन, जहां मैं आपके लिए पढ़ती हूँ। <clears throat> तब पतरस ने कहा, चांदी और सोना तो मेरे पास नहीं है, परंतु जो मेरे पास है मैं तुझे देता हूं। यीशु नाजरी ने उससे कहा, चल फिर, और उसका दाहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया। हालेलुया। यहाँ वचन कहता है कि एक गरीब व्यक्ति था और वो गरीब व्यक्ति जन्म से ही लंगड़ा था। ठीक है, याद रखिएगा इस बात को कि वो व्यक्ति जो था वो जन्म से ही लंगड़ा था। लगभग उसकी उम्र 40-45 के आसपास रही होगी। इसके साथ साथ वो मंदिर के बाहर बैठा करता था और वहीं पे गरीबी में पड़ा हुआ था और भिखारी की तरह भीख मांगा करता था। जब यहाँ पर ये पतरस से इसकी मुलाकात हो रही है तो यहाँ पर हम देखते हैं यीशु मसीह हमारे जीवन में क्या कर सकता है। यीशु मसीह हमें चंगा कर सकता है, हर एक बीमारी से आपको चंगा कर सकता है, हर एक बंधन से आपको छुटकारा दे सकता है। यीशु मसीह वो नाम है जो आपको किसी भी अवस्था में आप पड़े हों, जहां डॉक्टरों ने भी आपका हाथ छोड़ दिया हो, वहां पर भी परमेश्वर आपकी सहायता करता है और यीशु मसीह का नाम लेने से आप चंगे हो जाते हैं। अब इस चैप्टर की तरफ लौट कर आते हैं। एक भिखारी था, मंदिर के बाहर बैठा था, 40-45 उसकी उम्र थी, कलीसिया के बाहर बैठकर भीख मांग रहा था। पतरस को देखा, पतरस को देखकर शायद भीख ही मांग रहा होगा, पतरस को भी देखकर कह रहा होगा मुझे कुछ पैसा दे दो। भिखारी क्या करता है? भिखारी भीख मांगता है, राइट। इसी बीच में आपको एक जोक सुनाती हूँ। एक बार की बात है, दो भिखारी आपस में बात कर रहे थे। एक भिखारी ने दूसरे भिखारी से कहा, यार एक बात बता, अगर ऊपर वाले से हम कुछ मांगे और ऊपर वाले ने हमें दे दिया तो तू क्या वरदान मांगेगा? एक भिखारी ने दूसरे भिखारी से ऐसा पूछा। तब दूसरे भिखारी ने क्या कहा जानते हैं? उसने कहा, यार क्या मांगूंगा, अभी मेरे पास जो बर्तन है वो छोटा सा ऐसा ही बेकार सा बर्तन है, मैं सोने का बर्तन मांगूंगा। हालेलुया। भिखारी की सोच उतनी ही होगी, उसको चंगाई से कोई लेना देना नहीं है। उसको अगर कुछ चाहिए तो उसको तो दो पैसा मिल जाए, आज की रोटी चल जाए, बस उतना ही काफी है। सो ये जो जन्म से लंगड़ा भिखारी था, ये भी पतरस से यही मांग रहा था। और तभी यहाँ पर लिखा है, तब पतरस ने कहा, चांदी और सोना तो मेरे पास नहीं है। कहने का मतलब ये है, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है कि उस मंदिर के बाहर बहुत सारे रईस लोग आते होंगे जो उसको गरीबी में दान देते होंगे। कोई सोने का सिक्का दे देता होगा, कोई चांदी का सिक्का दे देता, दे देता होगा। यही एक्सपेक्टेशन के साथ वो पतरस से भी पास जाता है और पतरस को भी कहता है कि मुझे कुछ दे दो। लेकिन यहाँ पर पतरस क्या कहता है? पतरस कहता है, देख भाई, सोना और चांदी मेरे पास नहीं है, लेकिन जो मेरे पास है वो मैं तुझे देता हूं। और क्या करता है, उस गरीब व्यक्ति का हाथ पकड़ता है। देखो, आज तक लोग उसके सामने उसको डाल के देते थे, उसको हाथ कोई नहीं पकड़ता था, लेकिन यीशु मसीह ऐसा परमेश्वर है जो हमारा हाथ पकड़ के हमें उठाता है और कहता है, तेरी गरीबी से मैं तुझे छुटकारा देना चाहता हूँ, तेरी बीमारी से मैं तुझे चंगाई देना चाहता हूँ। यहाँ पर पतरस आगे वचन में लिखा है, लिखा है साथ में, और उसने उसका दाहिना हाथ पकड़कर उसे उठाया और तुरंत उसके पांव और टंगड़ों में बल आ गया। देखो, एक ऐसा व्यक्ति, अगर आजकल का you know आजकल अगर लंगड़ा व्यक्ति होता तो चलो फ्रैक्चर लगा है, समझ में आता कि कल परसों चल जाएगा, लेकिन जो व्यक्ति जन्म से ही अंधा है, इसका मतलब उसकी कोई होप ही नहीं, कोई गुंजाइश ही नहीं है कि यह व्यक्ति चल सकता है। लेकिन यीशु मसीह के चेले पतरस जब उस मंदिर के बाहर से गया तो पतरस यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो मेरे पास है, सोना चांदी मेरे पास नहीं है देने के लिए, तू जैसे लोगों से एक्सपेक्ट करता है मुझसे एक्सपेक्ट मत करना, लेकिन जो मेरे पास है ना वो मैं तुझे देता हूं। आज आपको किस चंगाई की जरूरत है? पतरस जो एक परमेश्वर का दास था, उसने उस गरीब व्यक्ति के हाथ को पकड़ा। हमारा परमेश्वर हाथ छोड़ने वाला व्यक्ति नहीं है। हमारा परमेश्वर हाथ पकड़कर हमें अपनी उस दलदल की कीचड़ में से निकालने वाला। आज हमारी क्या बीमारी है, जरूरी नहीं है। देखो, मैं आपको एक बात बताती हूँ, लोग क्या सोचते हैं ना कि शारीरिक बीमारी ही बीमारी होती है। बिल्कुल गलत है। आजकल के ज़माने में शारीरिक बीमार से ज़्यादा लोग मानसिक बीमारी का तनाव में पड़ते हैं। मानते हैं कि नहीं बातें मानते? आज लोग शारीरिक से ज़्यादा मानसिक रीति से बीमार है। उनका मन ही कोई डिप्रेशन में है, कोई किसी और you know मानसिक तनाव में है, किसी को अकेले अकेले बात करने की आदत है, कोई you know anti पता नहीं क्या क्या पिल्स खा रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें इस दुनिया में होती हैं। शरीर तो अच्छा होगा लेकिन अंदर मन खराब होगा। घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, घर में तनाव हो रहा है, घर में शांति नहीं है। तो मैं आज आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप भी किसी ना किसी बात से चंगाई को पाना चाहते हैं, हो सकता है आपके पति होंगे, आपकी पत्नी होगी, आपकी बहन, कोई भाई, कोई बेटा, कोई ऐसी बुरी लत में पड़े हैं जिसे कोई नहीं जानता लेकिन आप जानते हैं, वो भी एक शारीरिक कलेश है, वो भी एक you know शारीरिक बीमारी है, एक मानसिक बीमारी है, जिससे निजात पाने के लिए आज यीशु मसीह का जब आप नाम लेते हैं, यीशु मसीह आपको वो चंगाई देता है। हालेलुया। और यीशु मसीह के नाम से जब आप चंगाई को पाते हैं वो कभी नहीं बदलती, वो कभी नहीं बदलती, क्योंकि यीशु मसीह के नाम में वो चंगाई है। लंगड़ा व्यक्ति जो जन्म से ही लंगड़ा है, आज उसने चंगाई पाई है। आज आपकी कौन सी बीमारी है? आपके पास इतना पैसा नहीं है इलाज करने के लिए। देखिए, मैं आपको अपनी गवाही बताना चाहती हूँ। मेरे हस्बैंड को कोविड हुआ था। जब उनको कोविड हुआ था ना, डॉक्टर ने कह दिया था अब इसको कहीं और लेकर जाइए क्योंकि गुंजाइश बिल्कुल नहीं है। पैसा भी हमारा खत्म हो गया था क्योंकि अनएक्सपेक्टेड था। हम लोग सेवा करने वाले लोग हैं, दिन रात दिन रात दिन रात केवल सेवकाई के धुन में पड़े रहते हैं। तो हमारे पास इतना बैंक बैलेंस नहीं था क्योंकि तभी हम अलग-अलग जगह से, अलग-अलग देशों से, राज्यों से सेवकाई करके दिल्ली में आ रहे थे। You know, कहीं से बाहर से सेवकाई करके दक्षिण भारत में अलग-अलग जगह पे सेवकाई करके वापस आ रहे थे। तो मेरे हस्बैंड को कोविड हो गया और जब कोविड हो गया तो दिल्ली में इतनी बुरी वाली हालत थी, आप सोच नहीं सकते, आपको याद होगा, वाकई में इतनी बुरी वाली हालत थी। सड़कों में डेड बॉडियां पड़ी होती, हॉस्पिटल के बाहर एम्बुलेंस पे एम्बुलेंस पे एम्बुलेंस खड़ी थी, कोई रास्ता नहीं था, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था, कोई होप नहीं था। लेकिन मैं उस समय अपने पति के साथ थी। मैंने कहा चलो यार, जीवन भर एक साथ तो नहीं मिला मौका, लेकिन चलो ठीक है, अगर परमेश्वर ने बुलावा दिया है तो चलो कम से कम मरते दम तक तो साथ निभाएं। कि भाई ये एक होता है ना हस्बैंड वाइफ के रिश्ते में कि भाई सुख में दुख में अच्छाई में बुराई में साथ देना है, तो मैं उनके साथ चली गई। मैंने कहा ठीक है, मरेंगे तो इकट्ठे मरेंगे, जो होगा देखा जाएगा। सो उनकी you know देखभाल करने के लिए मैं साथ गई। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया, लेकिन मेरे परमेश्वर ने हाथ नहीं छोड़ा। डॉक्टरों ने कहा कि उम्मीद नहीं है, अब बचना मुश्किल है, sorry to tell you madam, अब डॉक्टरों ने कह दिया कि नहीं बचेंगे। लेकिन मेरा विश्वास था, मेरे परमेश्वर पर विश्वास था, मेरा प्रभु ईमानदार है। आज मैं आपको कहना चाहती हूँ, और आज भी मेरे पति जीवित हैं, कोविड से रिकवर कर चुके हैं, सेवा करते हैं। मैं वो गवाही हूँ। मेरे जब तीसरी मेरी हमारे तीन बच्चे हैं और मेरा बड़ा वाला बेटा जो है वो कॉलेज में है, दूसरी वाली बेटी अभी टेंथ में है, सबसे छोटी वाली बेटी जो मेरी छः साल की होने वाली है। मेरी छोटी वाली जब बेटी हो रही थी ना तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन था। मेरा 198 ब्लड प्रेशर था। आप सोच सकते हैं 198 कितना होता है। 120, 125 जो नॉर्मल होता है, 130 तक लोग सोचते हैं भाई इसको मतलब कुछ ना कुछ इलाज करना पड़ेगा, दवाई देनी पड़ेगी, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा, क्योंकि अभी कुछ भी हो सकता है, फिट्स हो सकता है, क्योंकि डिलीवरी के लास्ट मोमेंट में मेरी तकलीफ ऐसी हो गई थी। 198 ब्लड प्रेशर था। मैं चल रही थी कॉरिडोर में, हॉस्पिटल में डॉक्टर ढूंढ रहे थे, एनेस्थीसिया को ढूंढ रहे थे, you know operation करने के लिए ढूंढ रहे थे, बोल रहे थे कि ये लड़की को आंखों से शायद दिखाई नहीं दे रहा होगा क्योंकि इतना ज़्यादा हाई ब्लड प्रेशर हमने आज तक कोई पेशेंट नहीं देखा। एंड I was walking, और लिटरली आप विश्वास करेंगे, मैं अपने पेट पे हाथ लगाकर और चल रही थी कॉरिडोर में, बात कर रही थी, हंस रही थी, खा रही थी, ब्रेड आमलेट भी खा रही थी उस समय। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, आज मेरी बेटी वो पाँच साल की हो गई। जिस डॉक्टर ने कहा था थोड़े समय की बात है, आपकी बेटी को ना आपकी वाइफ को फिट्स आ जाएगा, वो मर सकती है किसी भी समय में, लेकिन उस समय में भी मैं हंस रही थी, मैं चल रही थी। लोग कह रहे थे इस, इसके अंदर कहाँ से ये ताकत आ गई, ये कैसे चल रही है, कैसे कर रही है। लेकिन मैं जानती थी कि मैं अपने यहोवा की भक्त हूँ, मैं अपने परमेश्वर की महिमा कर रही हूँ और मेरा परमेश्वर मुझे छुटाने वाला परमेश्वर है। मेरा परमेश्वर मरे हुए लाजर को भी जिंदा कर सकता है। तो उस परमेश्वर की जब हम सेवाकाई करते हैं, उस परमेश्वर यीशु का नाम लेते हैं ना, तो आप जो हमें देख रहे हैं, मैं आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते हैं, घोर अंधकार से भरी हुई तराई में भी होकर चलिएगा, डंके की चोट पे मैं आपको कह सकती हूँ कि परमेश्वर आपको लज्जित नहीं करेंगे। जी हाँ भाई बहनों, मैं वो जिंदा गवाही हूं, मेरे पति वो जिंदा गवाही है, हम दोनों मिलकर प्रभु की सेवकाई कर रहे हैं और हम जीवित हैं। आप देख सकते हैं मुझे इस समय स्क्रीन पर, मैं जीवित हूं, हालेलुया। और उस परमेश्वर का मैं धन्यवाद करती हूँ। आज आपकी कौन सी बीमारी है जो डॉक्टर कहते हैं ठीक नहीं हो सकती? आज आप किस मानसिक तनाव का शिकार हैं जो आपको लगता है कि रिकवर नहीं हो सकता? आज आप कौन से दलदल से होकर गुजर रहे हैं? यीशु के नाम पर भरोसा कीजिए। आपको कुछ नहीं करना, आपको बैंक बैलेंस रखने की जरूरत नहीं है, आपको चिंता फिक्र करने की जरूरत नहीं है। आज डॉक्टर की रिपोर्ट आपके सामने कुछ भी है, आप डॉक्टर की रिपोर्ट को रखिए अपने सामने, प्रार्थना में प्रभु की संगति में रखिए और कहिए परमेश्वर से, प्रभु तेरे नाम को मैं लेती हूँ, तेरे नाम को मैं लेता हूँ और तेरा नाम मुझे चंगा करने वाला नाम है। और मैं गारंटी के साथ आपको कह सकती हूँ परमेश्वर आपको छुटाएगा। अगर आपको कोई डाउट है तो यीशु मसीह के पास जितने भी आए हैं, हर एक व्यक्ति को परमेश्वर ने चंगाई दी है। अंधा आया, बर्तलोमी था उसका नाम, परमेश्वर ने चंगाई दी। लंगड़ा आया, परमेश्वर ने उसको चंगाई दी। लकवे का रोगी आया, परमेश्वर ने उसको चंगाई दी। गरीब आया, परमेश्वर ने उसको चंगाई दी। जो व्यक्ति दुष्टात्मा से ग्रसित था, यीशु मसीह ने उसको चंगाई दी। यहाँ तक कि मरा हुआ, सड़ा हुआ, चार दिन तक कब्र में पड़ा हुआ लाजरस भी जिंदा हो गया। और इससे ज्यादा आपको क्या सबूत चाहिए यीशु मसीह के जीवित होने का? इससे बड़ा कौन सा सबूत आपको चाहिए यीशु मसीह का, जो राजाओं का राजा है? वो सिर्फ कहता नहीं है, वो करता है। आज आप विश्वास करके देखेंगे तो आपकी बीमारी को प्रभु यीशु चंगाई कर सकता है। ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो चंगी नहीं हो सकती। मैं आपको बताती हूँ, आज से आठ साल पहले मेरे डैडी को इंटेस्टाइन में कैंसर हुआ था।
कैंसर हुआ था, अभी वो सत्तर बहत्तर साल के हैं, तो उनको इंटेस्टाइन में जब कैंसर हुआ ना तो डॉक्टर ने देखकर बोला, जैसे ही खोला और उसको देखकर बंद कर दिया, उन्होंने कहा ये ट्यूमर बहुत बड़ा हो चुका है, फैल रहा है बॉडी पार्ट में, इसको निकाल नहीं सकते। और मेरे डैडी और मम्मी जो है मेडिकल प्रोफेशनल्स है दोनों, तो उन्होंने देखकर बोला कि ये तो बहुत ही ज़्यादा अनरिपेयर सी कंडीशन है। तो वापस उसको you know सोचा कि अब ये कुछ नहीं हो सकता। मेरे पापा से बोला कि अब आप एक काम करो, अपने जितने भी रिश्तेदार वगैरह हैं उनसे मिल लो, जो भी आपको बातचीत करनी है कर लो, क्योंकि आप बुजुर्ग हो गए हो, ऑपरेशन सक्सेस नहीं होगा और आप मर जाओगे। ये डॉक्टर ने कहा था, लेकिन परमेश्वर ने कहा था तू जीवित रहेगा और अपने संतानों की आशीष को अपनी आंखों से अनुभव करेगा। आज भी मेरे डैडी जीवित हैं, आज भी वो लोग सेवकाई कर रहे हैं। मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ। आज क्या बीमारी है, देखिए मुझसे पूछिए, मेरे को सारी बीमारियों के बारे में पता है, ऐसा कुछ भी नहीं जो हम लोगों ने गो थ्रू नहीं किया। मैं ऐसी कोई भी आपको फेक बात नहीं बता रही हूँ जो हमने अपने जीवन में नहीं अनुभव किया है। परमेश्वर आपको चंगाई देता है और यीशु नाम में वो सामर्थ्य है। जब आप यीशु का नाम लेते हैं तो पहली बात वो आपको उद्धार देता है। दूसरी बात, जब आप यीशु मसीह का नाम लेते हैं तो क्या होता है, परमेश्वर आपको चंगाई देते हैं। आज आप मानसिक तनाव में हैं, यीशु के पास आइए। आप आत्मिक तनाव में हैं, यीशु के पास आइए। आप शारीरिक कलेशों से होकर गुजर रही हैं, यीशु के पास आइए, क्योंकि यीशु वो नाम है जो आपको चंगाई दे सकता है। अब आइए हम तीसरे पॉइंट की ओर चढ़ते हैं। हालेलुया। अपने बाइबल को साथ रखिएगा। अभी हम देखने वाले हैं एक दूसरे अध्याय को हम पढ़ते हैं कि यीशु के नाम को लेने से क्या होता है। आइए हम देखते हैं मरकुस की पुस्तक, मरकुस की पुस्तक और उसका मरकुस सोलह अध्याय, मरकुस सोलहवां अध्याय और उसका सत्रहवां वचन, सोलह का सत्रह वचन। मरकुस की सोलह अध्याय आखिरी आयत है मरकुस की पुस्तक की, और सोलह आयत और उसका सत्रहवां वचन जो मैं आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वो मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे। इसके आगे और भी बहुत कुछ लिखा है, लेकिन आज हम फोकस करने वाले हैं दुष्ट आत्माओं से निकालने के बारे में। ये जो तीसरी पॉइंट है कि यीशु का नाम लेने से क्या होता है, यीशु का नाम लेने से दुष्टात्माएं भाग जाती हैं। यीशु का जब आप नाम पुकारते हैं तो क्या होता है, दुष्ट आत्मा से ग्रसित जो व्यक्ति होता है वो चंगाई पाता है। अब वो व्यक्ति दुष्टात्मा से ग्रसित नहीं है जो चिल्लाए चीखे और कहे आ मेरे को शैतान ने पकड़ लिया, शैतान ने पकड़ लिया। जी नहीं, मैं आपको कुछ एग्जाम्पल के तौर पे बताती हूँ। अगर आपको रात को सोते वक्त बुरे बुरे सपने आते हैं, आपको अकेले में डर लगता है, आपको कहीं भी अकेले जाने से मन में घबराहट होती है। आप जब सोते हैं तो लगता है कि कोई गला दबा रहा है, लगता है कि कोई आपको जकड़ रहा है, लगता है कि कोई अंधेरे में दिखाई दे रहा है, तो भी ये दुष्टात्मा के काम हैं जो आपको सताते हैं। कई बार ऐसा होता है, मेडिकल साइंस में कई बार देखा गया है, जो व्यक्ति जादू टोने से या दुष्टात्मा से ग्रसित होता है, नॉर्मली वो ठीक रहता है, लेकिन उसके अंदर में ना बहुत कुछ गड़बड़ रहती है। मतलब खाना नहीं पचेगा, शरीर एकदम सूख जाएगा, कितना भी खाना खा लेंगे शरीर को नहीं लगेगा। बहुत सारे लोगों को आप देख रहे हैं, मतलब सब कुछ अच्छा है लेकिन पढ़ाई करते वक्त मन नहीं लगता है, रात को सोते पूरे दिन ठीक रहते हैं, रात को सोते ही you know उनको घबराहट सी होने लगती है और उनको रात को बुरे सपने आते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें भी हैं ये भी दुष्टात्मा से ग्रसित होती हैं। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, जितने भी लोग यीशु मसीह के नाम पर विश्वास करते हैं, प्रभु उनको चंगाई देता है। आज हो सकता है, देखिए, जब आप यीशु मसीह का नाम लेते हैं, दुष्टात्मा भी ये बात जानती है और दुष्टात्मा भी इस बात को अच्छे से जानती है कि यीशु के नाम में सामर्थ है, यीशु का नाम चंगाई देने वाला नाम है। लेकिन दूसरी ओर क्योंकि दुष्ट आत्माएं भी इस दुनिया में होती है, वो आपको परेशान करती हैं। क्यों परेशान करती हैं? ताकि एक अच्छा जीवन आप नहीं जी पाएं। बहुत सारे लोगों को मैं बताती हूँ दुष्ट आत्माएं कैसे परेशान करती है। आप घर में बहुत कमा रहे हैं, मान लीजिए चार जने का खाने वाले हैं तो चार जने ही कमा रहे हैं, लेकिन जब भी कमा के वापस लेकर आते हैं बचता कुछ नहीं है, सब खाली हो जाता है। बस डॉक्टरों को देने में लग जाते हैं या you know बहुत सारे उधार हो जाते हैं, उधार चुकाने में निकल रहा है। तो ये सारी चीज़ें भी ताकि आप मेंटली जो है फ्री ना हो सके, दुष्ट आत्मा आपके जीवन में काम करती है। लेकिन परमेश्वर का वचन जिस प्रकार से हमने पढ़ा मरकुस की अध्याय में, यहाँ पे मरकुस की अध्याय सोलह आयत उसका सत्रह में वेरी क्लियरली लिखा है, मरकुस सोलह और उसकी सत्रह आयत में क्या लिखा है, विश्वास करने वालों में ये चिन्ह होंगे कि वो मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे। आज आपके पास भी कोई आता है, हम मसीहों के पास बहुत सारे लोग आते हैं, तो हम क्या सोचते हैं ना, हम सोचते हैं ये हमसे नहीं निकलेगा, किसी बड़े पादरी से निकलेगा। ऐसा कुछ नहीं है। जो भी व्यक्ति प्रभु यीशु का नाम लेता है, हर किसी को प्रभु ने वो सामर्थ्य दी है कि आप दुष्टात्माओं को निकाल सकते हैं, आप प्रार्थना कर सकते हैं, आपके द्वारा भी वो बड़े-बड़े काम हो सकते हैं। क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा, यीशु मसीह ने ये बोला है कि जो मैंने किया है ना, मुझसे कहीं बढ़कर तुम लोग करोगे। वो कौन है तुम लोग? जो उसका नाम लेने वाले हैं, जो उसके वारिस हैं, जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं। आज जब आप यीशु के नाम से विश्वास करते हैं, हो सकता है आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो काफी सालों से बीमार होगा, मिर्गी से परेशान होगा, दुष्टात्मा से गरीब you know.
ग्रस्त होगा, खाना वगैरह खाता होगा लेकिन शरीर में नहीं लगता होगा, शादी नहीं हो रही होगी काफी सालों से, लड़के पे लड़के, रिश्ते पे रिश्ते आ रहे हैं, शादी नहीं हो रही है, बेटी बैठी हुई है उनके लिए लड़का नहीं मिल रहा। बहुत सारी इस तरीके की बातें दुष्टात्मा से ग्रसित हो सकती हैं। आप ये ना सोचें कि दुष्टात्मा से गरीब you know ग्रस्त होने वाला, बाल खोल के और उल्टा पुल्टा नाचने वाला, उसको दुष्टात्मा नहीं होते। इस तरीके की भी प्रॉब्लम को दुष्टात्मा से ग्रसित ही कहा जाता है, जहां पर आप निकलने की कोशिश तो कर रहे हैं, कमाने की कोशिश तो कर रहे हैं, प्रॉस्पर होने की तो कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कुछ नहीं हो रहा। और आज मैं आपको बताने चाहती हूँ कि यीशु का नाम लेने से, क्योंकि आप प्रभु यीशु मसीह का नाम ले रहे हैं, पहली बात आपके जीवन में क्या होती है, आप उद्धार पाते हैं। दूसरी बात आपके जीवन में क्या होती है, आप चंगाई पाते हैं। तीसरी बात अब हमने देखा क्या हो रहा है कि यीशु मसीह का नाम लेने से दुष्टात्माएं भाग जाती हैं। हालेलुया। दुष्टात्माएं निकल जाएंगी। आज आपके जीवन में भी अगर आप दुष्टात्माओं से स्ट्रगल कर रहे हैं और आज आप भी, आपको लगता है कि मैं इलाज तो करवा रही हूं लेकिन डॉक्टर स्कैन कर रहा है, डॉक्टर के रिपोर्ट में कुछ नहीं आ रहा, समझ में नहीं आ रहा कि मेरे शरीर में क्या हो रहा है। अगर आप भी इस तरीके की बीमारी से, मानसिक तनाव से आप गुजर रहे हैं, दुष्टात्मा से ग्रसित हैं, तो मैं आपको बताना चाहती हूं कि यीशु है जिसका नाम लेने से आप चंगे हो जाएंगे। हालेलुया, आप चंगे हो जाएंगे, जिससे कोई भी परेशानी आपके जीवन में नहीं आएगी। हालेलुया। और मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ, अगला हम देखने वाले हैं यूहन्ना की पुस्तक 17 अध्याय और उसकी 11वां वचन। ये हमारा फोर्थ पॉइंट रहेगा कि हम क्या सीखने वाले हैं, यीशु मसीह के नाम लेने से आपके जीवन में क्या होने वाला है। आइए हम देखते हैं यूहन्ना की पुस्तक। देखिए, बाइबल खोलने से हिचकिचाइएगा मत, आलसी मत कीजिएगा। अपने बाइबल को आज जब खोलेंगे, you know, प्रेरित तो प्रकाशित वाक्यों में लिखा है, बाइबल के पढ़ने से आपको आशीष, आपको आशीष मिलती है। सो आप ये मत सोचिएगा सिस्टर पढ़ रही है इसलिए हम आराम से बैठेंगे। अगर आपके पास बाइबल है तो जरूर निकालिए, अंडरलाइन कीजिए, उससे परमेश्वर आपको, परमेश्वर के वचन को आपके पढ़ने से आपको आशीषित करेगा। यूहन्ना की पुस्तक 17 अध्याय और उसका 11वां वचन मैं आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ, जहां इस प्रकार से लिखा है, 17 आयत और उसकी 11वां वचन में, अब मैं अब जगत में ना रहूंगा, परंतु ये जगत में रहेंगे, और मैं तेरे पास आता हूं। हे पवित्र पिता, उस नाम से जो तूने मुझे दिया है उसकी रक्षा कर, और हमें एक, हमें से हमारे समान एक हो। हालेलुया। यीशु मसीह का नाम लेने से हमारे जीवन में क्या होता है जानते हैं? हमें सुरक्षा मिलती है। क्या मिलती है? सुरक्षा मिलती है। यहाँ लिखा है, अपने उस नाम से जो तूने मुझे दिया है उसकी रक्षा कर।
आज परमेश्वर हमारी रक्षा करता है। आज एक बात बताइए, जब आप सुबह घर से बाहर जाते हैं, क्या आपको ये गारंटी होती है कि आप शाम को घर लौट कर आएंगे? नहीं होती। क्यों नहीं होती है? जीवन का कोई भरोसा नहीं है। पहले एक ज़माना होता था अस्सी पचासी में लोग जाते थे। कोविड के बाद तो ऐसा हो गया, अच्छे खासे इंसान अचानक बैठे बैठे लुढ़क जाते हैं। चालीस, बयालीस, पैंतालीस मैक्सिमम आजकल चलने लग गया। पहले डॉक्टर्स बोलते थे कि चलो यार अस्सी पिचासी तक जिएगा, आजकल डॉक्टर कहते हैं कि भाई चालीस तक भी जी लिया तो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि आधी ज़िंदगी उसने काट ली, अगर अब ऊपर का टिकट आ गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, राइट। ऐसे ज़माने में हम रहते हैं। लेकिन जब आप घर से बाहर जाते हैं, आपको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। आप जब आपके बच्चे स्कूल जाते हैं, कोई गारंटी नहीं कि कैसे घर से लौटेंगे, आएंगे कि भी नहीं आएंगे। ये सच बात है जो हर एक माँ बाप हर दिन, खास तौर से हम हिंदुस्तान में रहने वाले लोगों को हर समय डर लगा रहता है, हम जा रहे हैं घर से बाहर, हम सुरक्षित वापस लौटेंगे कि नहीं, हमारे बच्चे पढ़ने स्कूल जा रहे हैं, सुरक्षित लौटेंगे कि नहीं, क्योंकि हमारे देश में माहौल वाकई ही बहुत ख़राब है, राइट, बहुत ज़्यादा ख़राब है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, इस सच्चाई को जानिए कि यीशु मसीह आपको प्रोटेक्शन देता है, यीशु मसीह आपकी सुरक्षा करता है। आप हर दिन, मेरी एक आदत है, मेरे बच्चे कहीं पर भी रहें या मेरे हस्बैंड कहीं पर भी जाएं, हम प्रार्थना करके घर से बाहर लौटते हैं। कहीं पर भी किसी भी काम से जाना होगा, एयरपोर्ट जाना होगा, चार बजे पाँच बजे ट्रेन ट्रैवल करना होगा, बच्चे स्कूल जाएंगे, एक डिसिप्लिन हमने बना रखा है। कितना भी जल्दी हो, कितना भी देर हो, रुक कर परमेश्वर से कहिए कि प्रभु हमारी रक्षा करना। आज आपको भी उस सुरक्षा की ज़रूरत है। हम दिन निकल जाता है, परमेश्वर की संगति से घर से निकल जाते हैं, हमें कोई गारंटी नहीं हम लौटेंगे नहीं लौटेंगे। लेकिन जब आप यीशु मसीह का नाम लेते हैं, सुबह घर से निकलने से पहले यीशु को कहते हैं, प्रभु यीशु मेरे परिवार की प्रोटेक्शन करना, मेरी प्रोटेक्शन करना, मेरे बच्चों की प्रोटेक्शन करना, मेरे कलीसिया की प्रोटेक्शन करना, मेरे सेवकाई की प्रोटेक्शन करना, मेरे चीज़ों की प्रोटेक्शन करना। आप जानते हैं कि प्रभु आपको प्रोटेक्शन प्रदान करता है। वो प्रोटेक्शन जो परमेश्वर में है, वो प्रोटेक्शन प्रभु आपको देता है। आज शैतान अलग-अलग रीति से हमारे ऊपर, हमारे परिवारों के ऊपर, जानते हैं क्यों हव्वा के जीवन में दुष्टात्मा ने आके हमला किया? बाइबल तो पढ़ते होंगे, राइट? कभी सोचते हैं ऐसा कुछ अलग सा हटकर कि ऐसा क्या हो गया कि हव्वा को ही शैतान ने टारगेट किया?
क्यों? क्योंकि वो प्रोटेक्शन से बाहर निकल आई। एक औरत को उसका पुरुष प्रोटेक्शन देता है। अब उसके आदमी से मुझे लगता है उसका झगड़ा हो गया होगा, तभी वो अपने पति को बोल के बोली कि आज तो मैं अपने मायके जा रही हूँ, तुम यहीं रहो, मैं जा रही हूँ मायके। और वहां पर मायके जाने के बाद जो घर में लड़ाई हुई पति पत्नी में, डिवोर्स हो गया। आज बहुत सारे घरों में भी यही होता है, छोटी छोटी बातों पे हस्बैंड और वाइफ लड़ लेते हैं और वाइफ कहती है कि मैं तो अपने मायके जा रही हूँ, अब लौट के नहीं आने वाली। और इसी गैप में दुष्टात्मा काम कर जाती है। बहुत सारे मसीह परिवारों में होता है, बहुत सारे अविश्वासी परिवारों में होता है। आजकल हर एक के घर में कुछ ना कुछ चल रहा है। मैं आपको कहना चाहती हूँ, जब आप परमेश्वर की संगति में अपने परिवार को, आपके पति को, जो हो सकता है, आजकल बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है। अच्छा ठीक है, मैं आपको बताती हूँ क्या है प्रॉब्लम। बहुत सारे हस्बैंड लोग ना हैंडसम होते हैं, या बहुत सारी वाइफ जो होती है बहुत सुंदर होती हैं। तो जिनकी वाइफ ज़्यादा सुंदर होती है ना, वो आदमी लोगों को देखोगे एक्स्ट्रा ही प्रोटेक्टिव होते हैं। मतलब पत्नी कहाँ जा रही है, किसके साथ जा रही है, क्या बात कर रही है, शक के दायरे में होते हैं। और जिनके हैंडसम हस्बैंड होते हैं वो बीवी चौबीसों घंटे अपने पति के पीछे लगी रहती है। <laughs> बहुत सारे लाइक्स आ रहे हैं, जी हाँ, बहुत सारे लाइक्स आ रहे हैं, लोग रिलेट कर पा रहे हैं कि हाँ सिस्टर आप कह रही हैं जो सही है। जब लड़कियां सुंदर होती हैं तो लड़के परेशान, जब लड़के सुंदर होती है भाई उनकी पत्नियां परेशान, माँ बाप परेशान कि भाई कहाँ क्या हो रहा होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, जब आप एक प्रभु के बच्चे होते हैं, जब आप एक प्रभु का नाम लेते हैं, यीशु मसीह का नाम लेते हैं, एक सीक्रेट है, अपने पति को, अपनी पत्नी को, अपने बच्चों को, अपने खत्तों को यीशु के बाड़ा में रखिए। यीशु मसीह प्रोटेक्शन देता है। अय्यूब को जब शैतान ने छुआ था, परमेश्वर से परमिशन लेने गया। जब परमेश्वर से परमिशन लेने गया तो परमेश्वर को शैतान क्या कहता है पता है? प्रभु जी तूने चारों तरफ इसको बाड़ा रखा है, बाड़ा बांधा हुआ है चारों तरफ से, इसलिए वो तुझे पूछता है। वो बाड़ा तो हटा दे, तब पता चलेगा कि अय्यूब तुझे पूछता है कि नहीं। इसका मतलब ये है कि ये जो, जो अय्यूब था वो परमेश्वर से पुकारता था कि प्रभु जी मेरे चारों तरफ मेरी हर एक चीज़ों को पता है। अगर आप अय्यूब की पुस्तक पढ़ेंगे, आराम से घर में पढ़िएगा, ये होमवर्क है आपके लिए। आप अय्यूब की पुस्तक पढ़िएगा, उसका पहला अध्याय पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है। पहले अध्याय में लिखा है बहुत धनी था वो, इतने सारे गायें बैल, बताओ इंसानों का नाम नहीं लिखा जाता है जितने जानवरों के बारे में लिखा है, उसके पूरे बायोडाटा के बारे में लिखा है।
कितनी बीघा जमीन थी, कौन कौन से जानवर थे, कितने आदमी लोग नौकर थे, कितनी लेडीज लोग नौकर थे, कितने कोवर्कर थे। मतलब कि इतना ज्यादा धनी व्यक्ति था जिसके नौकरों का भी हिसाब किताब बाइबल में लिखा हुआ है। तो सोचिए कितना बड़ा व्यक्ति रहा होगा। इतने बड़े व्यक्ति को भी परमेश्वर का इतना डर था कि वो हर एक दिन परमेश्वर की संगति में अपने परिवारों को, अपने घर के हर एक सदस्यों को बाड़ा बांधता था। हम एक जना एक नौकरी करते हैं भाई, हमें प्रार्थना करने का टाइम नहीं मिलता है। बाद में हम जब सेवकाई करने चले जाते हैं या नौकरी पे चले जाते हैं, हमारे बच्चे घर में क्या कर रहे हैं हमें क्या पता, घर पर पीछे से कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा हमें क्या पता। फिर बाद में हम रोते हैं कि हमारे बच्चे के साथ फलाना फलाना हो गया। मैं आपसे सवाल पूछती हूँ, क्या आपने कभी अपने बच्चों के लिए प्रार्थना किया? क्या आप घर से बाहर निकलने से पहले प्रार्थना करते हैं? क्या आप प्रभु से कहते हैं कि प्रभु जी आप मेरे घर के चारों तरफ प्रोटेक्शन रखिएगा, जब मैं घर से बाहर जा रही हूँ, मेरी बीवी, मेरे बच्चे, मेरा परिवार जब काम करने जा रहा है, मेरे कलीसिया को, मेरे परिवार को प्रोटेक्शन दीजिएगा। आज आपको ये जानना है, जो चौथी बात मैंने आपको बताई, पहली बात मैंने आपको क्या बताया कि यीशु उद्धार देता है, दूसरी बात मैंने आपको बताई कि यीशु चंगाई देता है, तीसरी बात मैंने आपको बताई यीशु मसीह का नाम लेने से क्या होता है। बताइए जल्दी, कोई कमेंट में बताइए, जितने भी लोग इस समय सुन रहे हैं आपका होमवर्क है, बताइए यीशु मसीह का नाम लेने से क्या होता है। दुष्ट आत्माएं भाग जाती हैं। और चौथा हमने देखा यीशु मसीह का नाम लेने से यीशु मसीह हमें प्रोटेक्शन देता है। क्या देता है? हमें परमेश्वर चारों तरफ के शत्रुओं से प्रोटेक्शन देता है। यीशु मसीह का नाम लेने से ये होता है, राइट। अब हम देखते हैं पांचवी पॉइंट को कि यीशु मसीह का नाम लेने से हमारे जीवन में क्या होता है। यूहन्ना की पुस्तक सातवां अध-, सत्रहवां अध्याय और उसका ग्यारहवां वचन। यूहन्ना की पुस्तक सत्रहवां अध्याय और उसका ग्यारहवां वचन जो मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगी। इसके अंतिम पद की ओर देखेंगे कॉमा के बाद। उनकी रक्षा कर कि वे हमारे समान एक हों। अब यीशु मसीह जो है ना, तुड़वाने वाला परमेश्वर नहीं है, जोड़ के रखने वाला परमेश्वर है। परमेश्वर एकता चाहता है। हमारे देश में अंग्रेजों ने कैसे राज किया बताइए। एसएसटी का सवाल पूछती हूं मैं आज आपसे, हिस्ट्री का सवाल पूछ रही हूं। बताइए अंग्रेजों ने हमारे देश पर कैसे शासन किया? जो भी व्यक्ति इस समय सुन रहा है कमेंट बॉक्स में लिखिए कि अंग्रेजों ने हमारे देश में क्या किया। एक स्लोगन था उनका जिसकी वजह से उन्होंने पूरे देश को जीत लिया, पूरे देश को अपने काबू में कर लिया। बताइए, कोई बता सकता है?
बताइए, नहीं बता सकते हैं? मैं आपको बताती हूँ। डिवाइड एंड रूल, तोड़ो, मतभेद लेकर आओ, लोगों के अंदर एक दूसरे के खिलाफ you know कुछ ना कुछ भरते रहो, दूसरों को तोड़ो। दूसरों को तोड़ेंगे तो हम उनके बीच में जा सकते हैं। पति पत्नी के रिश्ते को तोड़ो, माँ बाप के रिश्ते को तोड़ो, भाई बहन के रिश्ते को तोड़ो। आज शैतान यही काम करता है, लेकिन यीशु मसीह तोड़ने नहीं आया, परंतु यीशु मसीह टूटी हुई वस्तु को भी, टूटे हुए रिश्ते को भी, टूटे हुए कलीसिया को भी, टूटे हुए परिवार को भी जोड़ने के लिए आया है। हालेलुया। जब आप ये वचन देखते तो यहाँ लिखा है कि उसकी रक्षा कर कि वो हमारे समान एक हो। हम प्रभु यीशु के लोग एक हैं। आप किसी भी रंग के हैं, कोई भी भाषा बोलने वाले हैं, किसी भी देश के हों, जब आप जानते हैं कि अगला बंदा आपको देख के प्रेज the Lord कहता है, जय मसीह की कहता है, आपको अपनापन नहीं फील होता है? कई बार ऐसा होता है कि आपने लोगों को देखा ही नहीं है, फेस टू फेस देखा ही नहीं है, पर उनके साथ एक अटैचमेंट है। क्यों है? क्योंकि वो भी यीशु का नाम लेते हैं और आप भी यीशु का नाम लेते हो। आपको कहीं भी लेकर आप जब जाते हो तो लगता है कि हाँ वो मसीह है, तो आपको मन में बहुत खुशी होती है कि हाँ ये मेरा परिवार है। क्यों? क्योंकि हम परमेश्वर की संतान हैं। क्यों? क्योंकि हम एक पिता के बच्चे हैं। और मैं आपको बताती हूँ, आज मसीहों में भी लड़ाई हो रही है। एक सेवक दूसरे सेवक के खिलाफ, एक पादरी दूसरे पादरी के खिलाफ, एक मसीह बहन दूसरे मसीह के बहन के बारे में बात करती है। हम दूसरों के खिलाफ, दूसरी दुनिया के खिलाफ नहीं, हम आपस में इतना ज्यादा लड़ते हैं कि हम दूसरे को सिखा ही नहीं सकते हैं। कलीसियाएं लड़ रही हैं, डिनोमिनेशन लड़ रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन लड़ रही है, सब लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, लड़ रहे हैं, और फिर भी कहते हैं कि हम यीशु के बच्चे हैं। नहीं, आज अगर आपके जीवन में ये एकता नहीं है, आप किसी से भी प्यार नहीं कर सकते हैं, किसी से भी रिश्ता नहीं बना के रख सकते हैं, तो आपकी मसीहत जो है वो प्रॉब्लम में है। क्योंकि हमारा परमेश्वर एकता का परमेश्वर है। हर किसी से प्रेम करना हमारे यीशु ने सिखाया। हर किसी को अपने साथ बनाए रखना, देखिए तोड़ना तो बहुत इजी है, कोई भी तोड़ सकता है, लेकिन रिश्ते बनाए रखने में वाकई में बहुत मेहनत लगती है। कई बातों को सहन करना पड़ता है, कई चीज़ों में आपको चुप रहना पड़ता है, खासतौर से अपनी जबान को जो है अपने कंट्रोल में रखना पड़ता है। जब आप अपनी जबान को कंट्रोल में रखते हैं तो मैं आपसे बताऊंगी कि आप बहुत सारी चीज़ों में आशीष को पाएंगे। अगर पति गुस्सा करता है तो पत्नी को शांत हो जाना चाहिए, अगर पत्नी गुस्सा करती है तो पति को शांत हो जाना चाहिए, अगर बच्चे गुस्सा करते हैं तो माँ बाप को थोड़ा शांत हो जाना चाहिए। जब शांति से सब कुछ सुलझ जाए तब शिक्षा दीजिए।
तब एक दूसरे से बात कीजिए, सॉर्ट आउट कीजिए। शैतान को मौका कभी भी नहीं देना है। इस बात को आपको समझना बहुत ज़रूरी है। Don't give space to Satan in any case. किसी भी कारणवश शैतान को अपने जीवन में मौका मत दीजिए, क्योंकि हमारा परमेश्वर मेल मिलाप करने वाला परमेश्वर है। हमारा परमेश्वर एक करने वाला परमेश्वर है। हमारा परमेश्वर लड़ाई झगड़ा नहीं करता। हमारा परमेश्वर भेदभाव नहीं करता। हमारा परमेश्वर जाति पाति का you know कोई भी प्रॉब्लम, आप किसी भी बर्तन से चाय पी लीजिए। मैं आपको बताना चाहती हूँ, अ, मेरे कुछ फ्रेंड्स वगैरह हैं, अ, वो देखते हैं कि मेरे घर में जो काम करने वाली आती हैं वो उसी बर्तन में चाय पीती है जिसमें हम पीते हैं। तो उनके घर में क्या होता है कि चाय का बर्तन जो है मालिक के लिए अलग होता है और जो काम करने वाले आते हैं उनके लिए अलग होता है। सो वो एक बार मेरे घर में आई तो उसने नोटिस किया कि जिस कप में मैं चाय पी रही थी वैसा ही कप वो बच्ची भी चाय पी रही थी जो मेरे घर में काम करने वाली आती है। तो उसके जाने के बाद उन्होंने कहा, सिस्टर आपको अजीब सा नहीं लगता, आप भी इसी कप में पीते हैं वो भी इसी कप में पीते हैं। तो मैंने बोला एक बार काट के देखो यार, मेरा भी खून लाल है तो उसका भी खून लाल है। ये भेदभाव हम क्यों करते हैं जब हम ये कहते हैं कि मसीह तो एक है? क्योंकि वो दूसरे धर्म से आती है इसलिए हम भेदभाव करें, क्योंकि वो गरीब है हम भेदभाव करें? जी नहीं। सबसे पहला बाइबल आप खुद हैं। सबसे पहला बाइबल आप खुद हैं जिसको इंसान पढ़ता है। आप कितने भी धनी क्यों ना हो, हमेशा इस बात को याद रखिए कि भेदभाव कभी नहीं करना। परमेश्वर जोड़ने वाला परमेश्वर है, परमेश्वर तोड़ता नहीं है। हालेलुया। और अगला, अगला टॉय-, जो पॉइंट है हम देखेंगे। हमने पांचवी बात देखी कि यीशु मसीह क्या करता है, एक करता है। अब अगला छठा पॉइंट हम देखेंगे वो क्या है। यूहन्ना की पुस्तक चौदह अध्याय और उसका तेरहवां वचन। यूहन्ना की पुस्तक चौदहवां अध्याय और उसका तेरहवां वचन, जिसको मैं आपके लिए हिंदी में पढ़ना चाहती हूँ। जो कुछ तुम मेरे नाम से मांगोगे वही मैं करूंगा, कि तुम पुत्र के द्वारा पिता की महिमा करो। हालेलुया। यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है जो कुछ आप प्रभु से मांगेंगे प्रभु आपको देगा। आज परमेश्वर का वचन आपके लिए है, जब आप यीशु का नाम लेते हैं, आप जो कुछ प्रभु से मांगते हैं प्रभु आपको देता है। हालेलुया। और परमेश्वर आपके जीवन में अपने कार्य को पूरा करता है। एक और वचन हम पढ़ेंगे, इसको और क्लैरिफाई करना चाहूंगी। यूहन्ना की पुस्तक सोलहवां अध्याय और उसका तेईसवां वचन, सोलह और उसका तेईसवां वचन, जहां लिखा है, उस दिन तुम मुझसे कुछ ना पूछोगे, मैं तुमसे सच सच कहता हूं, यदि पिता से कुछ मांगोगे तो वे मेरे नाम से तुम्हें देगा।
किसके नाम से तुम्हें देगा? यीशु मसीह के नाम से तुम्हें वो देगा। जब हम यीशु मसीह के नाम से कुछ मांगते हैं, देखिए एक बात याद रखिएगा, यीशु मसीह से मांगना है, कुछ भी मांगना है आपको जीवन में, याद रखिएगा कि उस मांगने में आपको परमेश्वर का समय का इंतजार करना है। ये मत सोचिएगा सिस्टर ने बोला है कि भैया मांग लो तो भैया मांग लो, ये नहीं बोलना कि कल परमेश्वर घर के सामने मेरे तो बुलेरो गाड़ी खड़ी हो जानी चाहिए। ये भी देखना कि परमेश्वर की इच्छा है कि नहीं। परमेश्वर की इच्छा के अनुसार प्लस प्रभु के समय का भी इंतजार, ये दोनों का बात होने से ही परमेश्वर आपकी प्रार्थना को सुनता है। जो कुछ आप यीशु के नाम से मांगेंगे वो प्रभु आपको देगा, लेकिन आप परमेश्वर की इच्छा के अनुसार मांगिएगा और दूसरा परमेश्वर के सही समय का इंतजार भी कीजिएगा। तो ये छठी बात हम सीख रहे हैं कि प्रभु यीशु के नाम से हम जो कुछ मांगते हैं वो प्रभु हमें देता है। हालेलुया। अब एक आखिरी वचन को हम देखते हैं, पहला कुरिन्थियों 15 अध्याय और उसका 57 वचन। पहला कुरिन्थियों, फर्स्ट कोरिन्थियंस चैप्टर 1 और उसका fifteenth chapter, first Corinthians chapter 15 verse 57। अब इसमें क्या लिखा है मैं आपके लिए पढ़ती हूँ। परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है। यीशु मसीह हमें क्या करता है? इस आखिरी चीज को जो हम देख रहे हैं, यीशु मसीह करता क्या है? यीशु मसीह हमें हराने वाला परमेश्वर नहीं है। यीशु मसीह हमारे जीवन में हमें हारने नहीं देता, परंतु हमारी हारी हुई अवस्था को परमेश्वर जय में बदल देता है। हालेलुया। परमेश्वर हमें क्या करता है? जयवंत करता है। आज अगर आप हारे हुए हैं, आज आपको तो आपको I know आपके जीवन में आपको लगता है कि आपका जीवन हारा हुआ है, बेकार जी रहे हैं, रास्ते में you know जीवन में कुछ आशीष नहीं मिल रही है, आपके लाइफ में कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही है, आपके जीवन में कोई आशीष नहीं नजर आ रही है, कोई आशा भी नजर नहीं आ रही है। लेकिन मैं आज आपको बताना चाहती हूँ, अगर आप हारे हुए हैं तो सुसाइड करना मत सोचिए, परंतु यीशु का नाम लीजिए, क्योंकि यीशु मसीह वो नाम है जो आपको जयवंत करता है। ये मैं नहीं कह रही हूं, परमेश्वर का वचन कह रहा है, क्योंकि जब आप यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं आप जय पाते हैं।
आप हारी हुई अवस्था में नहीं रहते। You are a winner. बेशक आप लेट विनिंग करते हैं, हो सकता है आप कछुए के समान होंगे, धीरे धीरे चलते होंगे, लेकिन याद रखिएगा धीरे धीरे चलने वाला भी अपने समय पर पहुंच जाता है। एक एग्जाम्पल के तौर पर बंद घड़ी देखिए, कभी भी देखिए आपने बंद घड़ी। आजकल ये बारिश का मौसम है ना, बैटरी बहुत जल्दी घड़ी की डाउन हो जाती है, जिसके कारण घड़ी जो है वो बंद हो जाती है। बंद घड़ी भी दिन में दो बार सही समय दिखाती है, है कि नहीं? दिन में दो बार बंद घड़ी भी सही समय को दिखाती है। तो आप और मैं जो काफी समय से नुकसान झेल रहे हैं, अपमान झेल रहे हैं, परेशानी में है, बीमारी में है, जीवन में हमें लगता है कि हम हार चुके हैं, हारे हुए हैं, मैं आपको बताना चाहती हूँ प्रभु यीशु मसीह आपको सक्सेस देना चाहते हैं। यीशु मसीह का नाम लेने से आप अपने जीवन में पीछे नहीं होते हैं। देखिए अब्राहम जिसकी संतान नहीं थी, इतनी उम्र में भी, नब्बे की उम्र में भी, बताइए आजकल तो जीता ही इंसान सत्तर पिछहत्तर साल तक का है, लेकिन नब्बे की उम्र में वो बाप बन गया, सारा मां बन गई। तो परमेश्वर आपके जीवन में भी कितना सब कुछ कर सकता है। क्या है जो परमेश्वर आपके लिए नहीं कर सकता है? आज आप हारी हुई अवस्था में हो सकते हैं, निराश हो सकते हैं, तनाव में हो सकते हैं, लेकिन मैं आपको कहना चाहती हूँ परमेश्वर वो परमेश्वर है जो आपके जीवन में आज तक जो भी कुछ आपने हारा है वो एक ही बार में आपको लौटा सकता है। आपके लिए खुशी की बात है। तो आज हमने उन सात बातों को सीखा है कि यीशु मसीह का नाम का मतलब क्या है, प्लस इसके साथ साथ यीशु मसीह का नाम लेने से क्या-क्या आशीषों को हम पाते हैं, कौन-कौन सी चीजें हमारे लाइफ में जुड़ती हैं, और उन तमाम बातों के लिए हम परमेश्वर का मिलकर धन्यवाद करते हैं। आज एक नए टॉपिक के साथ परमेश्वर का वचन सुनाने के लिए और आप लोगों को सुनने के लिए मैं प्रभु का धन्यवाद करती हूँ जो सौभाग्य परमेश्वर ने दिया। कल फिर इसी समय पर ठीक आजादी के पेज पर दोबारा एक बार मुलाकात होगी, एक नए सिरे से परमेश्वर का वचन सुनेंगे। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ, लगातार परमेश्वर का वचन सुनिए, लगातार मसीह में बढ़ते जाइए और अपने जीवन में आशीषों को बटोरिए। साथ-साथ अपनी बाइबल, अपना नोटपैड और अपना पेन लेके बैठिएगा, क्योंकि जब हम वचन पढ़ते हैं बहुत सारी चीजों से परमेश्वर हमसे बात करता है और हम परमेश्वर की आशीषों के अपने जीवन में ले सकते हैं। तो तभी के लिए सभी को शुभ रात्रि और प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद। प्रभु आप सभी को आशीष करे और कल फिर मिलते हैं अगर परमेश्वर कल का दिन देता है। God bless you. Good.